नहमाया की पुस्तर अब नहाय आए आट जब सात्वा महिनाथ निकट आया उस समय सब इस्राइली अपने अपने नगर में थे तब उन सब लोगों ने एक मन होकर जल फाटक के सामने के चौक में इकटे होकर एजरा शास्त्रि से कहा कि मुसा की जो व्यवस्ता यहोवा ने इस्रायल को दी थी उसकी पुष्तक ले आ तब एजराया जग साथवे महीने के पहले दिन को क्या स्त्री क्या पुरुष जितने सुनकर समझ सकते थे उन सभूम के सामने वेवस्ता को ले आया और वह उसकी बाते भोर से दो पहर तक उस चौक के सामने जो जल्फाटक के सामने था क्यास्त्री क्या पूरुश और सब समझनेवानों को पढ़कर सुनाता रहा और लोग वेवस्ता की पुस्तक पर काम लगाए रहे एजरा शास्त्री काट के एक मचान पर जो इसी काम के लिए बनाया गया था खड़ा हो गया और उसकी दहिनी अलंग की अलंग मत्तित्याह, शेमा, अनायाह, उरियाह, हिलकियाह, और मासियाह, और वायलग, पदायाह, मिशायल, मलकियाह, हाश्म, हश्पदाना, जकरियाह, मश पुष्लाम खड़े हुए तब एजरा ने जो सब लोगों से उचे पर था तब होके देखते उस पुस्तक को खोल डिया और जब उसने उसको खोला तब सब लोग उठध कड़े हुए तब एजरा के महान पर मिश्वर यहवा को धन्य कहा और सब लोगों ने अपने अपने हाथ उठा कर आमेन आमेन कहा और फिर सिर जुका कर अपना माथा भूमी पर टेक कर यहवा को दंडवत की और एशु, बानी, शेरिब्याह, यामीन, अकुब, शबत्य, होदियाह, मासयाह, कलीता, अजरियाह, योजबाद, हानान, पलायाह नाम लेवियों लोगों को व्यवस्ता समझाते गए और लोग अपने अपने स्थान पर खड़े रहे और उन्होंने परमिश्वर की व्यवस्ता की पुस्तक में पढ़कर और टिका लगाकर अर्था समझा दिया और लोगोंने पाठ को समझ लिया तब नहे मायाह, जो अधिपती था, और एजराज जो याजक और शास्त्री था और जो लेवियों लोगों को समझा रहे थे, उन्होंने सब लोगों से कहा आज का दिन तो तुम्हारे परमिश्वर यहवा के लिए पवित रहे इसलिए विलाप न करो, और न रो क्योंकि सब लोग व्यवस्ता के वच्चन सुन कर रोते रहे फिर उसने उनसे कहा कि जाकर चिकना चिकना भोजन करो और क्योंकि आज का दिन हमारे परमिश्वर के लिए पवित रहे फिर उदास मत रहो क्योंकि यहवा का आरंद तुम्हारा दुढ़गड़ है यो लेवियों ने सब लोगों को यह कहे कर चुप कर दिया कि चुप रहो क्योंकि आज का दिन पवित रहे और उदास मत रहो और सब लोग खाने पिने बैना भेजने और बड़ा आनंद मनाने को चले गए इस कारण कि जो वचन उनको समझाए गए थे उन्हें वे समझ गए थे और दूसरे दिन को भी समस्त प्रजा के पितरों के घराने के मुख्य मुख्य पूरुश और याजक और लेविय लोग एजरा शास्त्री के पास वेवस्ता के वचन सुनने के लिए इकटे हुए और उन्हें वेवस्ता में यह लिखा हुआ मिला कि यहवा ने मुसा से यह अग्या दिराई थी कि इस्राइली सात्वे महिने के परुख के समय जोपडियों में रहा करे और अपने सब नगरों और यरुशले में यह सुनाया और प्रचार किया जाए कि पहाड पर जाकर जल पाई, तेल वरुख्ष, मेहंदी, खजूर और घने घने वरुख्षों की डालिया ले आकर जोपडिया बना जैसे की लिखा है सब लोग बाहर जाकर डालिया ले आए और अपने अपने घर की छट पर और अपने आंगनों में और परमेशर के भौन के आंगनों में और जल फाटक के चौक में और एफ्रेम के फाटक के चौक में जोपडिया बना लिये बरण जितने बंदवाई से चूट कर लवट आये थे उनकी सब मंडली के लोग जोपडिया बना कर उन में टीके नून के पुत्र ईश्यू के दिनों से लेकर उस दिन तक इसरायलियों ने ऐसा नहीं किया था उस समय बहुत बड़ा आनंद हुआ फिर पहले दिन से पीछले दिन तक एजराके ने प्रतित दिन पर परमिश्वर की विवस्ता की पुस्तक में से पढ़पढ़ कर सुनाया यो वे साथ दिन तक परवको मानते रहे और आठवे दिन नियम के अनुसर महसभा हुई